Hi friends, welcome back to my channel Gopi Tiwari. और कैसे हो आप सब? तो ये मैंने नवरात्रि मेकअप लुक अपने चैनल पर डाला हुआ था, तो मैं उसका अनरेडी विद मी कर रही हूँ। इसको उसके बाद जो है मेकअप के बाद स्किन केयर जो है हम कैसे करते हैं वो मैं आप लोगों को बता रही हूँ। सबसे पहले क्या करेंगे, ज्वेलरी अपनी उतार लेंगे और उसके बाद ये देखिए, ये मैंने जो है दिल्ली लोकल मार्केट से ख़रीदी हुई थी। तो इसमें जो है इयरिंग्स और हाथ का ब्रेसलेट आया हुआ है। और उसके बाद यहाँ पर मैं क्या करूँगी, मैं मेकअप रिमूव करने के लिए एन वाई का माइसलर वाटर जो होता है वो मैं यूज करूँगी। तो ये बहुत ही अच्छा है मेकअप को रिमूव करने के लिए। तो मेकअप के बाद अपनी स्किन को जो है पूरा मेकअप रिमूव करने के बाद ही फ्रेंड्स मॉइस्चराइज़र लगा करके और मेकअप छुटा लेना चाहिए। अपना मेकअप जैसे किया है, कहीं जा रहे हैं तो मेकअप करने के बाद, शादी पार्टी में कहीं जा रहे हैं तो उसके बाद जो है जब घर आएँ तो अपना मेकअप रिमूव कर कर ही सोएँ। तो उससे क्या है, आप, आपकी स्किन जो है एकदम से ब्राइट रहेगी और कोई भी साइड इफ़ेक्ट मेकअप का नहीं होगा। तो यहाँ पर मैंने लगाई हुई थी ऑरेंज की मिनी लिपस्टिक जो कि मैट थी, तो ऑरेंज कलर था इसका। तो इसको भी हम निकाल लेंगे। तो आपने देखा ना, माइसलर वाटर से बहुत ही अच्छे से मेकअप हमारा रिमूव हो गया है। और उसके बाद हम क्या करेंगे, फेस वॉश भी करेंगे अच्छे से। कोई भी आप जो भी आप face use face wash use करते हो उसको आप यूज करके अपना फेस वॉश कर लीजिए। और बड़े अच्छे से माइसलर वाटर से मेकअप निकल जाता है, आप देख ही रहे होंगे। तो ये मैंने अपना सारा मेकअप जो है निकाल दिया है। उसके बाद हम क्या करेंगे, हाँ माइसलर वाटर से आप अपना रिमूव कर सकते हैं। यहाँ या या यहाँ पर वाइट वाइप वेट वाइप्स जो होते हैं उनसे भी आप कर सकते हैं। तो यहाँ मैं वेट वाइप्स से भी करके आपको बता रही हूँ कि वेट वाइप्स से भी मेकअप निकलता है। ये देखिए, आप देख रहे हैं कि काजल जो है नहीं छूटा था, उसको मैंने ज़्यादा रगड़ के नहीं छुटाया था, नहीं तो छूट जाता माइसलर वाटर से। तो मैं यहाँ पर ये काजल जो है मैंने छुटा लिया। और वेट वाइप्स से भी आप छुटा सकते हैं, माइसलर वाटर से भी आप छुटा सकते हैं मेकअप, जो भी आपके पास हो उससे आप छुटा सकते हैं। अगर कुछ भी नहीं है आपके पास तो वो नारियल के तेल से आप छुटा सकते हैं।
उसके बाद मैंने यहाँ पर विटामिन सी का जो है फेस वॉश मैंने कर लिया था और उसके बाद मैंने विटामिन सी का डाला है टोनर। तो टोनर क्या है? टोनर एक हेल्दी टॉनिक, स्किन का हेल्दी टॉनिक जैसा होता है। इससे क्या है, हमारे पोर्स जो है मिनिमाइज़ होते हैं। तो आप क्या करें कि टोनर को ज़रूर ही यूज करें। तो यहाँ पर टोनर लगाने के बाद हाँ मैंने विटामिन सी का सीरम भी लगाया था, मैंने आपको दिखाया है। और उसके बाद मैंने यहाँ पर लगाया है मॉइस्चराइज़र, मैंने क्रीम लगाई है गुड वाइब्स की। और गुड गुड वाइब्स का ही मैंने सीरम और टोनर भी लगाया हुआ है। तो यहाँ पर मेरा ये देखिए, और दूसरी बात जो हैंड होते हैं वो थोड़े रूखे रूखे हो जाते हैं, तो यहाँ पर हैंड को भी अपना मॉइस्चराइज करना बहुत ही ज़रूरी होता है। इस तरीके से ये हो गया मेरा स्किन केयर। और उसके बाद हम लगा लेंगे लिप बाम, जो मेरी है बादी हर्बल की लिप बाम है, तो इसको हम लगा लेंगे। अपने ओंठों को भी मॉइस्चराइज करना ना भूलें फ्रेंड्स, क्योंकि ओंठों को मॉइस्चराइज करना, चेहरे को, हाथों को, ये सब बहुत ही ज़रूरी होता है। उससे क्या होता है, और यहाँ मैं किसी से शायद बात कर रही हूँ। और, और ये हुआ मेरा स्किन केयर। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करिए।